बुलेशेर की थाना एहमदगड की कजबे की मीना मार्केट में किसी बात को लेकर हुए विवाद में एक युवक ने अपने साथी को तमंचे से मारी गोली गोली की घटना नाई की दुकान की है जहां पर चार आवारा किस्म के युवकों में बहस होने लगी बहस के दौरान एक युवक ने अपने साथी को गोली मार दी गोली की घटना से छेतर में फैली संसनी प्राप्त जानकारी की अनुसार आकाश पुतर राकेश उम्र करीब 26 वर्षियों को गाव के युवक ने गोली मार दी गोली सीनी में लगने से युवक गंभीर रूप से घाल हो गया जिसे आनन फानन में थाना पुलिस ने जिला स्पताल पहुचाया जहां से युवक की गंभीर हालत को देखते हुए डॉक्तरों ने हायर मेडिकल सेंटर रिफर कर दिया है जिस युवक को गोली लगी है उस पर कई गंभीर मुकद में दर्ज हैं वो शातर किस्म का अपरादी है और उस पर गुंडा एक्ट भी लगा हुआ है उदर घटना की सूशना पर पुलिस के आलादिकारियों ने एहमदगर पहुचकर जाच परताल शुरू कर दी है वहीं पुलिस आरोपी युवक की तलाश में जुटी है पीड़िद घाल युवक के पिता ने जो एक फल विक्रेता है उन्होंने थाना एहमदगर पहुचकर तीन युवकों के खिलाफ मुकदमाद दर्ज कराया है पुलंशेयर के थाना एहमदगर पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और तीनों आरोपियों की तलाश पेस कर दी है और पंकाज क्या पाई पर मारी गोली अच्छे अच्छे आपकों ने मारी गोली गोली कौन ने मारी और कौन और साथ-साथ कल शाम के समय आकास नाम का एक लड़का जिसकी उम्र लगभब 24-25 वरस के आसपास है उसको गोली मारी गई है उसके साथियों द्वारा गोली मारी गई ये चार लोग जो चारों आवारा किस्म के हैं एक साथ हिकटा थे एक नाई की दुकान पर आपस में बातचीत के दवरान इनमें बात बढ़ गई और इसको गोली मारी गई है उसके खिलाफ तीन मुकर्द में आल्रेडी दर्ज हैं जिसमें एक लूट की योजना बनाते समय अस्रहों के साथ गिरफतार किया गया था दूसरे प्रक्रण में अवय तमंचे के साथ पूर में गिरफतार हुआ था मार दूनामी थे गिरफतार कर लिया गया है से इस तीन अवय उप्रों की गिरफतारी के लिए प्रयास किया रहा है